ऊथी नमस्कार साथियों इस वक्त आप लोग देख रहे हैं वी आई-पी न्यूश थ bapt में किसी दार्थ और बिहार में ही लगतार हम लोग चल रहे हैं आप एक के बाद एक भारतिय जनता पार्टी यानि बाजपा नेंदर मोदी योगी के लिए काम करते थे तो क्या नाम है सरापका सिकंदर बिंद कहां के रहने वाले हैं अभी अभी कहां पर मौजूद है अभी हम बोचाहां में आया है चुनाव परचार में कैसा लग रहा है बहुत इस्तिति अच लोग नाम ले रहा हैं उन्हें काफी भोट जीत रहे हैं बाजपा बाजपा यहां तीन नंबर पर जा रहा है तो दूसरे पर इसके बाद आप को दिखाए यह दे रहा हैं अच्छा यह पताई अभी आप और से पहले आप किस पार्टी या किस दल के लिए काम करते थे ते ह हम बीजेपी में पहले हम पंचायत धक दो बार रहे, उसके बाद हम मेन मंडल में मंत्री रहे, उसके बाद में अती पिछरा मुर्चा में महा मंत्री रहे, उसके बाद चिरिया विधान सभाय के बिस्तारक दो साल रहे, उसके बाद में फिर हम लोक सभा चुनाओं में दो साल उसके बाद फिर तीन मां विधान सभाटरा चुनाव में वरहली विधान सभाटरा रहे उसके बाद फिर अति पिछना मुर्चा का भी मंडल अध्यक थे लेकिन मुखे सहनी जी के सांथ जो अत्याचार हुआ अति पिछरा समाज के लिए जो आरक्षन मांग रहे थे और उनके सांथ जो अत्याचार हुआ उस अत्याचार को हम नहीं सहन करता है चुकि अति पिछरा समाज के भी हम भी बेटा है इसलिए हम सोचे कि नहीं मुखे सहनी के में कदम मिला कर काम करेंगे ताकि अती पुष्रुव का हग को दिरा सके अच्छा एक बात बताईए आप पहले भाजपा में काम करते थे अब आप व्याइपी पार्टी के लिए काम करें तो भाजपा ने तो आपको मतलब गराम लेवल से लेकर के विदान सभा जी ले पता न समाज से हम भी और उनको अपमान मिला ह। अपने समाज के लिए हम समाठी में रहकर नहीं देल वा पए कि से बप्रढ़ एक मुखेष औहून MAR लगबग भाजपा में काम कर चुके हैं तो 20 साल में एक सनोक मल्ला अति पिछड़े का जो बेटा है उसके साथ जब अपमान हुआ तब आप कजमीर जागा 20 साल में बहुत सारे लोग के साथ अन्याई किया तब आप कहां देख तब आपने बाजपा क्यों नहीं छोड़ा हम इस चीज से हम लोगों को नहीं लग रहा था कि भाई इस चीज हम लोगों को मिलना चाहिए जैसे मुखेस वानी जी इस चीज को आकर मांगे तो हम लोगों का अँख फूल गया कि हम लोगों के समाज के लिए भी इस तरह का अधिकार मिलना चाहिए ताकि हमारे समाज के अपना भरण कोशन नहीं कर बाते हैं और इस चीज को मांगने के लिए प्रयास किये तो उनके साथ धोका हुआ तो हम सोचे कि नहीं भाई ऐसे बैक्ति के साथ मदद करके इनके साथ काम करना चाहिए ताकि अति पिछड़ा का होक हुकूमत मिल सके मंत्री जी तो कहते हैं कि लालो परसा यादा हुआ हमारे आदर्स हैं और नितिश कुमार के साथ भी उन्होंने सरकार चलाई है मंत्री रहे हैं अनकी सरकार में जीतन राम मांजी भी बिहार में मुखे मंत्री बने हैं तो बहुत सारी लोग हैं जो अति पिछड़े या करते हैं इसलिए हम इस वाटी में आ गए हम इनके साथ काम करेंगे ताकि अति पिछरों का हखा कि दिला सके चलिए बहुत-बहुत बढ़िया तो यह थे हमारे साथ में क्या नम पता सिकंदर बिंजी ने बताया कि हम लोग भारतिय जंदा पार्टी में काम करते थे लेकिन अन्या म安全ी मंत्रि मुकेश आनी जी खा मान किया तो अप्मान बदला लेंगे बिल्कुल लेंगे का sekarang समाज के लोगा को मिलाकर काम करेंगे और बियार में सरकार बनाएंगे आने वाले तक आप भाजपा को जिता रहे थे 20 साल अब आप VIP पार्टी को कैसे जिताएंगे हम जिताएंगे हम अपने लोगों के पास जाएंगे और इस चीज को हम अपने लोगों से बताएंगे कि हम लोगों के नेता मुकेस अनीजे हैं, जो हम लोगों के हक हुकुमत के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं, अपनी सारी सुक्स विदाओं को छोर कर, सब को लात मार कर, और हम लोगों के लिए काम करें लें, तो हम लोगों भी अपना कदम से कदम मिला कर उनके साथ काम झाल झाल